हेलो बच्चों, मैं Usha Sharma, Victoris International School Atrauli Aligarh से। आज हम चैप्टर क्लास फोर्थ में चैप्टर थर्ड शब्द की रीडिंग करते हैं। ओके, यस, देखिए बेटा, यस, चैप्टर नेम है शब्द, थर्ड चैप्टर है। देखिए, पढ़िए और समझिए। वर्णों के योग से अक्षर तथा अक्षरों के योग से शब्द बनते हैं, यानी वर्ण को जोड़ते हैं तो अक्षर बनेंगे और अक्षर जोड़ेंगे तो शब्द। निम्नांकित चित्रों के नीचे उनके नाम दिए गए हैं। ये सभी नाम शब्द हैं, जैसे घर, घोड़ा, दुकान, किसान। बच्चों, ऊपर दिए गए चित्रों के नीचे लिखे नाम ही शब्द हैं। ये शब्द वर्णों को मिलाकर बने हैं। जैसे देखिए, घर किससे बना है? घ और र जोड़ के। दुकान दो का और न को जोड़ के बना है। ये इस परिभाषा देखिए, दो या दो से अधिक वर्णों के सार्थक मेल को शब्द कहते हैं। जब हम वर्णों को जोड़ते हैं तो उनका अर्थ निकलना चाहिए, तब तो वे शब्द हैं, नहीं तो शब्द नहीं कहलाएंगे। यस, अब है शब्दों के भेद। यस, शब्दों के भेद दो हैं, सार्थक और दूसरा है निरर्थक। सार्थक शब्द देखिए, वर्णों का ऐसा मेल जिसका कोई ना कोई अर्थ होता है, क्या कहलाते हैं? सार्थक शब्द कहलाते हैं, जैसे तरबूज, पपीता, पुस्तक आदि। सेकंड है निरर्थक शब्द, वर्णों का ऐसा मेल जिसका कोई अर्थ नहीं होता, निरर्थक शब्द कहलाता है, जैसे पकड़, तनिकी, वाड़ी इत्यादि। यस, हमने सीखा वर्णों के योग से अक्षर तथा अक्षरों के योग से शब्द बनते हैं। दो या दो से अधिक वर्णों के सार्थक मेल को शब्द कहते हैं और अर्थ के आधार पर शब्द दो प्रकार के होते हैं, सार्थक और निरर्थक। यस बेटा, तो आपका चैप्टर कंप्लीट हुआ है। Okay, question answer next video में करते हैं। सो बाय बेटा।